नमस्कार दोस्तों, उन्नीस सौ सतासी अट्ठासी में रामानंद सागर के Ramayana और बी आर चोपड़ा के Mahabharata दूरदर्शन टीवी धारावाहिकों में सबसे अधिक दर्शक संख्या और विज्ञापन राजस्व बटोरा था। मालगुडी डेज, जो आर के नारायण की शॉर्ट स्टोरीज पर आधारित कहानियाँ उन्नीस सौ सतासी में दूरदर्शन चैनल पर प्रसारित हुई थी। वर्ष उन्नीस सौ चौरानवे में फैंटेसी सीरीज चंद्रकांता हर रविवार सुबह DD नेशनल पर प्रसारित होती थी। उन्नीस सौ संतानवे के वर्षों में super hero Shaktimaan serial super hit हो रही थी और चित्रहार जो लोगों के दिलों में संजोई हुई थी, कभी मिस नहीं हुआ करती थी। आज हम बात करते हैं दूरदर्शन की प्रतिष्ठित यात्रा के बारे में, जिसने ऐसे क्लासिक कार्यक्रम ब्रॉडकास्ट किया था। 15 सितंबर उन्नीस सौ उनसठ को सरकार ने दिल्ली में दूरदर्शन की शुरुआत की, जिसे आमतौर पर देश का सार्वजनिक सेवा प्रसारक DD कहा जाता है। उन्नीस सौ उनसठ में भारत के पहले राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने दिल्ली में All India Radio studio में एक पायलट प्रोजेक्ट के रूप में DD की शुरुआत की थी। यह सप्ताह में दो बार सामाजिक शिक्षा पर एक घंटे के कार्यक्रम प्रसारित करता था। उन्नीस सौ पैंसठ में सुबह और शाम के शो के साथ दैनिक प्रसारण शुरू हुआ। पाँच मिनट के समाचार बुलेटिन शुरू हुए। बाद के वर्षों में प्रसारण की अवधि चार घंटे तक बढ़ाई गई। DDI लोगों को 1970 के दशक की शुरुआत में एनआईडी के पूर्व छात्र देवाशीष भट्टाचार्य द्वारा डिजाइन किया गया था। प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी ने एनआईडी सबमिशन से उनका डिजाइन चुना था। DD सिग्नेचर ट्यून की अगर बात कहें तो उसकी रचना पंडित रविशंकर और उस्ताद अली अहमद हुसैन खान ने 1976 में की थी। दूरदर्शन पर प्रसारित होने वाला पहला कार्यक्रम Krishi Darshan था, जो 26 जनवरी उन्नीस सौ सड़सठ को शुरू हुआ और इसे लंबे समय तक चलने वाला टीवी कार्यक्रम के रूप में याद किया जाता है। उन्नीस सौ बहत्तर तक टीवी सेवाएं मुंबई और अमृतसर तक बढ़ा दी गई। 1975 तक पूरे भारत में केवल सात शहरों में टीवी सेवा थी और दूरदर्शन भारत में टीवी का एकमात्र सेवा प्रदाता था। एक अप्रैल 1976 को टीवी सेवाओं को रेडियो से अलग कर दिया गया और दिल्ली में All India Radio और दूरदर्शन के कार्यालय का प्रबंधन अलग-अलग महानिदेशकों द्वारा किया जाने लगा। उन्नीस सौ बिरासी में दूरदर्शन एक राष्ट्रीय प्रसारक के रूप में अस्तित्व में आया और देश के सभी हिस्सों तक पहुंच गया।
फिर प्रसार भारती आया, जो संसद के एक अधिनियम द्वारा स्थापित एक वैधानिक स्वायत्त निकाय है और इसमें दूरदर्शन टेलीविज़न नेटवर्क और All India Radio शामिल है, जो पहले सूचना और प्रसारण मंत्रालय की media इकाइयाँ थी। यह अधिनियम All India Radio और दूरदर्शन को स्वायत्तता प्रदान करता है, जो दोनों पहले सरकारी नियंत्रण में थे। संसद द्वारा सर्वसम्मति से पारित होने के बाद इस अधिनियम को 12 सितंबर 1990 को राष्ट्रपति की सहमति प्राप्त हुई। अंततः इसे नवंबर उन्नीस में लागू किया गया। 17 नवंबर 2014 को दूरदर्शन की महानिदेशक विजय लक्ष्मी छाबड़ा ने गुलाबी और बैंगनी रंग योजना और एक नया नारा देश का अपना चैनल पेश किया। 2017 तक दूरदर्शन लगभग 1400 स्थलीय transmitter के नेटवर्क पर प्रसारण किया, जिसमें 46 studio TV कार्यक्रम तैयार किया। दूरदर्शन वर्तमान में 21 टेलीविज़न चैनल संचालित करता है। कोरोना महामारी के दौरान DD नेशनल पर Ramayana ने विश्व स्तर पर सबसे ज़्यादा देखा जाने वाला मनोरंजन कार्यक्रम बनकर विश्व रिकॉर्ड बनाया। इसके अलावा Mahabharata, चाणक्य, श्री कृष्णा, ब्योमकेश बख्शी और शक्तिमान शामिल था, जो 400 मिलियन से अधिक दर्शकों तक पहुंचा। 13 अप्रैल 2020 को प्रसार भारती द्वारा DD रेट्रो चैनल लॉन्च किया गया, जो दूरदर्शन के पुराने क्लासिकल हिंदी के सीरियल दिखाए गए। आप शायद ये जानते हैं कि नहीं, दूरदर्शन विशेष रूप से सामाजिक शिक्षण के लिए अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी का उपयोग करने के लिए नासा के ए टी एस सिक्स उपग्रह को एक वर्ष के लिए किराए पर लिया था। यह अपनी तरह का दुनिया का पहला प्रयास था। पीढ़ियां दूरदर्शन देखकर बड़ी हुई। Ramayana, Mahabharata से लेकर शक्तिमान और चित्रहार तक DD एक समय मनोरंजन का एकमात्र साधन था। टेलीविज़न दूरदर्शन का पर्याय बन गया था। जैसे जैसे समय बीतता गया, कई नए चैनल बाजार में आ गए और दूरदर्शन अपनी वापसी के संघर्ष में दूर दूर तक दिखलाई नहीं पड़ता है।